हाँ बेटा, तो कल तक हमारी बात यहाँ तक हो चुकी थी, दैट इज कोएगुलेशन तक, है ना। कोएगुलेशन ऑफ लायोफिलिक सॉल्ट्स कैसे कराया जा सकता है, तो हमने बताया था कि there are two factors which are responsible for stability of lyophilic salt. किसी लायोफिलिक सॉल्ट की स्टेबिलिटी के लिए दो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं। These factors are charge and solvation of colloidal particle. एक तो चार्ज और दूसरा सॉल्वेशन। देखो बेटा, पहला चार्ज और दूसरा सॉल्वेशन। क्या होता है, कोई भी जो लायोफिलिक सॉल्ट होता है उसके ऊपर, उसके ऊपर मान लो किसी प्रकार का चार्ज है, तो चार्ज के कारण क्या होता है, चार्ज के कारण क्या होता है, रिपल्शन होता है दो में, तो इनकी स्टेबिलिटी बनी रहती है क्योंकि सिमिलर टाइप का चार्ज होता है। ठीक है बेटा। अच्छा, सिर्फ यहाँ चार्ज तो होता नहीं है, चार्ज के अलावा लायोफिलिक सॉल्ट्स की बात करें, फोबिक की नहीं फिलिक की बात कर रहे हैं। फिलिक सॉल्ट्स में, फोबिक में तो सिर्फ चार्ज ही रहता है, लेकिन फिलिक सॉल्ट्स में चार्ज के अलावा सॉल्वेशन भी होता है। मान लो ये है और इसके चारों तरफ चार्ज भी लगा हुआ है, तो सिर्फ चार्ज ही नहीं रहेगा बल्कि हेविली सॉल्वेटेड भी होगा, मतलब इसके चारों तरफ वाटर भी आकर के खूब सारा जिंगीलाला करेगा, मतलब इसके चारों तरफ वाटर भी आकर के खूब सारा जिंगीलाला करेगा, और वाटर इधर आकर के यूँ बॉन्ड बना देगा ऐसे करके। बोलो बेटा, आ रही है सबको बात समझ में? वाटर क्या करेगा, वाटर आकर के इधर खूब सारे बॉन्ड्स बना देगा यूँ, कुछ इस तरीके से नीला नीला आपको दे रहा होगा दिखाई, ये नीला नीला दे रहा होगा दिखाई, है ना। ये वाटर क्या करेगा, यहाँ पर सॉल्वेशन करा देगा, तो सॉल्वेटेड वाटर इसके चारों तरफ जो है वो मौजूद रहेगा कुछ इस तरीके से, वाटर की भी एक परत बनी रहेगी। बोलो बात क्लियर है सब लोग को? तो बेटा न सिर्फ चार्ज है बल्कि वाटर की भी एक परत है। अब कोई अपोजिट चार्ज यदि आया और इस पॉजिटिव चार्ज को खत्म करना चाहता है तो उसे न सिर्फ ये पॉजिटिव चार्ज को, अ, खत्म करना पड़ेगा, बल्कि पहले ये जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं जो इसको घेर के बैठे हैं, क्या इन मॉलिक्यूल्स को भी हटाना पड़ेगा पहले? जल्दी बोलो यार, क्या इन मॉलिक्यूल्स को भी हटाना पड़ेगा पहले? सच्ची अच्छी बताओ, हटाना पड़ेगा कि नहीं हटाना पड़ेगा? बिल्कुल हटाना पड़ेगा। तो इसका मतलब डबल प्रोटेक्शन हो गई, सिर्फ चार्ज ही नहीं है, चार्ज के अलावा हैवी सॉल्वेशन भी है। इन दोनों फैक्टर्स को जब दूर कर लोगे तब जाकर के, जब ये दोनों फैक्टर दूर हो जाएँगे तो यहाँ से वाटर हटाया पूरा, उसके बाद चार्ज हटाया पूरा, जब ये दोनों चीजें हटा दी इसके बाद में सिर्फ कोलाइडल पार्टिकल बचेगा विदाउट चार्ज। तो दो अलग-अलग कोलाइडल पार्टिकल अब आपस में कंबाइन हो सकते हैं। अब आपस में तीन हो गए, चार हो गए, पाँच हो गए, और ये प्रेसिपिटेट बना देगा। क्या बात चमक गई सब लोग को? लेकिन इसके पहले कम से कम दो स्तर पे जंग लड़नी पड़ी थी।
तो जो प्रोटेक्शन होता है वो किसके कारण होता है? लायोफिलिक में। यदि ये फोबिक होता तो एक ही कारण होता प्रोटेक्शन का, क्योंकि वहाँ पे सॉल्वेंट जो है, जो सॉल्वेंट जो है वो इंटरेक्ट नहीं करता, बल्कि सिर्फ़ चार्जेस होते हैं, चार्जेस के कारण वहाँ पर <clears throat> स्टेबिलिटी होती है। अच्छा मुझे बताओ तो कौन सा ज़्यादा, किसको खत्म करना ज़्यादा आसान है, लायोफिलिक को कि लायोफोबिक को? <clears throat> किसको प्रेसिपिटेट करना आसान है, फिविक, फिलिक को के फोबिक को? ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स फोबिक को प्रेसिपिटेट करना आसान है, क्योंकि उसमें सिर्फ़ एक ही चीज़ से लड़ना है, चार्ज से, इसमें दो चीज़ों से लड़ना है, सॉल्वेशन से भी और चार्ज से भी, ठीक। अब यदि खत्म करना चाहते हैं हम तो पहली बात क्या करें, by adding the suitable electrolyte और बाई एडिंग सूटेबल सॉल्वेंट, दो चीज़ें कर सकते हैं, या तो सूटेबल इलेक्ट्रोलाइट मिला दें या सूटेबल सॉल्वेंट मिला दें, ठीक है बेटा। जैसे कि when solvent such as alcohol and acetone are added to hydrophilic sol, the dehydration of dispersed phase occurs. Under this, दे, देखो बेटा उसने क्या बोला, उसने बोला कि जब हम ऐसे सॉल्वेंट मिलाते हैं जैसे कि हमने मिलाया अल्कोहल, एसीटोन, ये सब मिला दिया, तो ये सब पानी को अपनी ओर खींच लेते हैं, तो क्या हुआ, डिहाइड्रेशन हो गया। तो पहली परत गई, अब उसमें इलेक्ट्रोलाइट मिला दो, इलेक्ट्रोलाइट चार्ज को खत्म कर देगा। अरे बोलो आया कि नहीं आया? सॉल्वेंट मिला दो और इलेक्ट्रोलाइट मिला दो, ये दो चीजें मिला के क्या कर सकते हैं हम, हम उसके चार्ज को खत्म कर सकते हैं। वाटर किसके चारों तरफ़ था, वो चार्ज के चारों तरफ़ वाटर था, वाटर एक परत बना रहा था। अरे बोलो यार, इधर से मान लो अल्कोहल आया तो अल्कोहल भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग करेगा, तो वो इसके लोन पेयर को अपनी ओर विड्रॉ करना चालू करेगा, फिर इसको खींचता हुआ अपने साथ में ले जाएगा। तो वाटर की परत तो चली गई बेटा बाहर से, डिहाइड्रेशन हो गया यहाँ से, तो अब सिर्फ़ क्या बचा, चार्ज बचा। चार्ज को और खत्म कर दो, बात बन जाएगी। यदि सबको समझ में आ गया है तो हव हव बोल दो, मैं आगे चलता हूँ प्रोटेक्शन ऑफ़ कोलाइड पे। क्या सबको यहाँ तक बात क्लियर है बेटा? Okay, that's good, very nice, very nice, very nice. Okay okay, चलो आगे बढ़े और आगे बढ़े। अब बढ़ते हैं बेटा प्रोटेक्शन ऑफ़ कोलाइड, कैसे प्रोटेक्शन करें कोलाइड का। तो सबसे पहले बात चलती है प्रोटेक्शन ऑफ़ कोलाइड में सर डिस्पर्स्ड फेज का हाइड्रेशन। हाँ बेटा, डिस्पर्स्ड फेज का हाइड्रेशन मतलब डिस्पर्स्ड फेज का हाइड्रेशन नहीं है वो, डिस्पर्स्ड फेज का डिहाइड्रेशन है बच्चे। डिस्पर्स फेज का हाइड्रेशन नहीं है, डिहाइड्रेशन मतलब वहाँ से वाटर खींच लिया तो उसको क्या बोल दिया, डिहाइड्रेशन बोल दिया। जिनने भी क्वेश्चन पूछा था उनको बात समझ में आ गई होगी इसका मतलब क्या है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़े। अब आता है प्रोटेक्शन ऑफ कोलाइड। यदि कोलाइड को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो कैसे प्रोटेक्ट करें? Lyophilic sols are more stable than lyophobic sols, ये बात तो आपको पता है। This is due to the fact that जो हाइड्रोफिलिक या लायोफिलिक होते हैं वो डबल तरीके से प्रोटेक्टेड होते हैं। पहली बात तो उनके चारों तरफ़ चार्ज होता है, दूसरी बात हैवी सॉल्वेशन होता है, ठीक।
तो lyophilic colloids have unique property of protecting. अच्छा अच्छा, तो लायोफिलिक सॉल्ट्स तो प्रोटेक्टेड है, लायोफिलिक सॉल्ट्स तो प्रोटेक्टेड है, हमें किसको ज्यादा प्रोटेक्ट करने की जरूरत है बेटा? जिसके पास प्रोटेक्शन कम है। लायोफिलिक सॉल्ट्स तो प्रोटेक्टेड है, तो हमें किसको प्रोटेक्ट करने की जरूरत है? जिसके पास प्रोटेक्शन कम है। और किसके पास प्रोटेक्शन कम है जल्दी बताओ, किसके पास प्रोटेक्शन कम है जल्दी से बोल दो बेटा। क्या आपको ये बात की फील है कि फोबिक वाला जो है वो कम प्रोटेक्टेड है? कौन कम प्रोटेक्टेड है? फोबिक वाला कम प्रोटेक्टेड है। तो फोबिक वाले को प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या करने वाले हैं, सुनना मेरी बात को ध्यान से। हम फोबिक वाले को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करेंगे कि एक, हाँ, तो मैंने क्या बोल रहा था, मैं बोल रहा था आपसे कि फोबिक वाले को प्रोटेक्ट करने के लिए पता है क्या करते हैं अपन, पता है क्या करते हैं अपन? एक बात सोचो तो, एक बात सोचो तो कि कोई लड़का वॉलंटियर है क्या हमारे पास? कोई लड़का वॉलंटियर है हमारे पास? कोई तो होगा यार, कोई वॉलंटियर है। चलो भाई आर्यन वॉलंटियर करना चाहता, आर्यन वांट्स टू वॉलंटियर, ठीक है ना। तो मान लो बेटा आप ऐसा कि एक आर्यन है और एक है कोई, आप समझ गए होंगे ये कौन है, क्या सब लोग समझ गए ये कौन है? ये है सुंदर कन्या, क्लियर बेटा, आलिया, आलिया, और ये अपना this is Aryan. I hope everybody understands this, clear है बेटा। अब आप समझो किसके फैन क्लब ज्यादा होगा बेटा, किसका फैन क्लब बहुत ज्यादा होगा आप मुझे बता सकते हो? आलिया का, सुंदर कन्या का, ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स सुंदर कन्या का फैन क्लब ज्यादा होगा और आर्यन का फैन क्लब इतना ज्यादा नहीं है, करेक्ट है बेटा। तो समाज में कौन प्रोटेक्टेड ज्यादा है? यदि, यदि मान लो, यदि मान लो, यदि मान लो आप डेंजर की बात आई, डेंजर की बात आई तो किसके, किसके, आ, किसका प्रोटेक्शन ज्यादा होगा, सुंदर कन्या का कि आर्यन का? यदि किसी ने सुंदर कन्या की तरफ आंख उठा के देखा तो उसके बहुत सारा फैन क्लब कूटने वाला है उसको, जिसने उसको आंख उठा करके देखा। क्या लग रहा है तुम लोग को ये बात, ये बात सही है कि नहीं बेटा? सुंदर कन्या ज्यादा प्रोटेक्टेड है क्योंकि सुंदर कन्या को पूरा समाज जो है वो प्रोटेक्ट कर रहा है, जहां भी वो गई वहां पर सबको जो है उससे प्रेम है, तो इसलिए उससे यदि किसी ने कुछ कहा तो कचरे कर देंगे लोग मार मार के उसके।
ठीक है, जिसने कुछ कहा। तो सुंदर कन्या का सॉल्वेशन बहुत हाई है, पूरा का पूरा मीडियम सुंदर कन्या को वेलकम कर रहा है। तो सुंदर कन्या के चारों तरफ तो भाई एक प्रोटेक्टिव शील्ड चल रही है, पूरा मीडियम ही सुंदर कन्या को प्रोटेक्ट कर रहा है। क्लियर है बेटा? पर इसमें जो कम प्रोटेक्टेड है वो आपका भोला सा, आपका अपना, आपका आर्यन कम प्रोटेक्टेड है, उसको कुछ बदमाश टाइप के लड़के कूटना चाह रहे हैं। क्या करना चाह रहे हैं बेटा? कुछ बदमाश टाइप के लड़के क्या करना चाह रहे हैं? कूटना चाह रहे हैं। क्या ये बात क्लियर है सब लोगों को? ठीक है बेटा। कुछ बदमाश टाइप के लड़कों ने ये प्रोग्राम बनाया कि आज आर्यन को हम कूटेंगे, लेकिन तब तक क्या हुआ बेटा कि आर्यन, आर्यन का, आर्यन को साथ मिला, आर्यन को हाथ मिला, किसका? सुंदर कन्या का हाथ मिला। क्या बात सबको समझ में आ रही है बच्चों? सुंदर कन्या ने आर्यन का हाथ पकड़ लिया और उसने पब्लिक से ये कहा कि आर्यन को कूटा तो मानना कि मुझे कूटा। तो आपको क्या ये बात लग रही है कि जो प्रोटेक्टिव लेयर अभी, जो प्रोटेक्टिव लेयर अभी सुंदर कन्या के चारों तरफ थी, सुंदर कन्या के रास्ते वो प्रोटेक्टिव लेयर अब सब दूर आ जाएगी? क्या आयरन, आ, क्या आर्यन को जो है प्रोटेक्शन मिल गई है सुंदर कन्या की? Basically it is like that कि आर्यन को लोग कूटने वाले थे। एक पिक्चर थी जिसका नाम था लैला मजनू। लोग मजनू को कूटने के लिए बहुत सारा पत्थर लेकर के खड़े हुए थे और वो मजनू को कूटने ही वाले थे। ये रहा मजनू। तब तक लैला आती है अपना बड़ा सा गाउन पहने हुए, उसको कुछ अफगानिस्तान में बोलते हैं, और वो पूरे गाउन के समेत ऊपर मजनू के बिछ जाती है। और लैला जब ऊपर मजनू के बिछ जाती है, आपको पता है क्या होने वाला है, वो पूरा मजनू को कवर कर लेती है और गाना गाती है, कोई पत्थर से न मारो मेरे दीवाने को, लैला हाजिर है पत्थर खाने को। क्या बात सबको समझ में आ रही है? तो बेटा लैला ने क्या किया, मजनू को कवर कर लिया, अब मजनू भी प्रोटेक्टेड हो गया। तो जो हाइड्रोफिलिक, क्योंकि आपको पता है जैसे ही लैला आएगी वैसे ही उसके साथ उसके चारों तरफ जो मीडियम है वो प्रोटेक्शन करने लग जाएगा। ये पूरा का पूरा मीडियम आ जाएगा लाल वाली लैला के चारों तरफ, और इस बहाने जो ये मजनू अंदर दुका हुआ है ये भी बच गया। अब इस मजनू को मारने के लिए आपको कई दीवारें क्रॉस करनी पड़ेंगी। सबसे पहले आपको इस जल को तैर के जाना पड़ेगा, उसके बाद मिलेगी लैला, फिर लैला को निपटाना पड़ेगा, तब जाकर के आप टच कर पाओगे मजनू को। क्या मजनू लपक के प्रोटेक्टेड हो गया यहाँ पर? आर्यन बेटा, क्या आप काफी प्रोटेक्टेड महसूस कर रहे हैं?
क्या आप काफी प्रोटेक्टेड महसूस कर रहे हैं? I suppose you understand this. Clear है बेटा इतनी बात? हालाँकि मुझे ये बात पता है कि आप में से कई बच्चों को ये बात कम समझ में आई होगी, क्योंकि प्रैक्टिकली कुछ और भी हो सकता है। जैसे ही सुंदर कन्या ने आर्यन का हाथ पकड़ा और उसने कहा कि आर्यन मुझे बहुत पसंद है, वैसे ही आप जानते हो सुंदर कन्या के इंस्टाग्राम फॉलोअर्स कम होना चालू हो जाते हैं, लोगों की उम्मीद कम हो जाती है। ह्यूमन लाइफ में और केमिस्ट्री में ये थोड़ा सा अंतर होता है। क्लियर है बेटा इतनी बात सब लोगों को? I hope everybody has understood that कि किस तरीके से हम hydrophobic solvent, hydrophobic colloidal solutions का प्रोटेक्शन कर सकते हैं। उनके चारों तरफ फिलिक वाले को लपेट दें तो बात बन जाएगी। कई बच्चे इस बात से एग्री होंगे, किसी को कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। आओ भाई चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्लियर है बेटा? Okay, that's it. Protection of colloids. तो लायोफिलिक कोलाइड्स का प्रोटेक्शन करने के लिए, लायोफोबिक कोलाइड्स का प्रोटेक्शन करने के लिए लायोफिलिक कोलाइड्स को उनके चारों तरफ लपेट देते हैं। When a hydrophilic sol is added to hydrophobic sol, जब हाइड्रोफिलिक सॉल को हाइड्रोफोबिक सॉल के चारों तरफ लपेट दिया जाता है तो क्या होता है? प्रोटेक्शन हो जाता है। क्लियर है बेटा? ओके, चलो अब अपन आगे पढ़ते हैं। आगे पढ़े तो hydrophilic colloids have unique property of protecting, ये तो हो गया सब कुछ। और lyophilic colloids used for this purpose are called as protective colloids, इसके बारे में बात करेंगे। गोल्ड नंबर करके एक कंसेप्ट मैं आपको बताऊँगा, एनसीईआरटी में नहीं दिया है लेकिन इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वाली लाइन इंपॉर्टेंट है और गोल्ड नंबर करके एक कंसेप्ट आएगा वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हालाँकि एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है लेकिन मैं आपको पढ़ाऊँगा। चलो अब बेटा अब आता है इमल्शन। क्या आपको याद है इमल्शन का कोई फेमस एग्जाम्पल जो आपको याद हो? इमल्शन का कोई फेमस एग्जाम्पल जो आपको याद हो? वेरी गुड, मिल्क। तो क्या हम कह सकते हैं कि इमल्शन में मिल्क लिक्विड लिक्विड कोलाइड होता है? लिक्विड लिक्विड कोलाइडल सिस्टम होता है जिसमें एक डिस्पर्स फेज होता है, एक डिस्पर्शन मीडियम होता है, जिसमें एक डिस्पर्स फेज होता है और डिस्पर्शन मीडियम होता है। जैसे हम मिल्क की बात करें तो मिल्क में हम कह सकते हैं कि पानी के अंदर तेल मौजूद है। अरे बोलो यार, क्या आपको मेरी बात चमक रही है कि नहीं चमक रही है? मिल्क के बारे में हम कह सकते हैं कि पानी के अंदर तेल के ड्रॉपलेट्स लटके हुए हैं, तो this will be, this will be oil inside, oil inside water, oil inside water. और यही एग्जाम्पल यदि बटर का ले लिया जाए तो हम कह सकते हैं कि ऑयल के अंदर पानी लटका हुआ है, ऑयल के अंदर पानी लटका हुआ है। तो यदि मिल्क का एग्जाम्पल लिया जाए तो मीडियम है पानी, डिस्पर्शन मीडियम है पानी और डिस्पर्स फेज है ऑयल। क्या बात सबको चमक रही है बेटा?
क्या सबको बात समझ में आ रही है? डिस्पर्स फ़ेज़ जो है, जो डिसकंटिन्यूअस फ़ेज़ है, वो है तेल, वो है ऑयल, लेकिन जो कंटिन्यूअस फ़ेज़ है वो है वाटर। किसमें? मिल्क में। ये बात तो हमको समझ में आती है। सुनना बेटा, एक बात मैं आपको बताता हूँ, यदि आपको ये बात पहचाननी है कि कौन सा डिस्पर्स फ़ेज़ है और कौन सा डिस्पर्शन मीडियम है, अच्छा मुझे बताओ, यदि मिल्क में पानी मिला दिया जाए तो क्या कुछ फर्क पड़ जाएगा? क्या कोलाइडल सोल्यूशन खत्म हो जाएगा कि कोलाइडल सोल्यूशन रहेगा? जल्दी से बच्चे बोलेंगे, कई लोगों ने दूध में कई बार पानी मिलाया होगा तो क्या दूध दूध नहीं रह जाता है? क्या वो कोलाइडल सोल्यूशन नहीं रहेगा? बिल्कुल रहेगा, बिल्कुल रहेगा। तो यदि हम यदि हम डिस्पर्शन मीडियम मिला दें इमल्शन में, यदि हम डिस्पर्शन मीडियम मिला दें इमल्शन में, तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोलाइडल सोल्यूशन जैसा का तैसा बना रहता है। मतलब कोलाइडल सोल्यूशन अपनी प्रॉपर्टी को मेंटेन रखता है। वो किसी भी हद तक मिक्स कर सकते हो आप, आप किसी भी हद तक मिक्स कर सकते हो। ऐसा नहीं होता है कि कोई ये बोले कि सर मेरे पास में एक लीटर दूध था उसमें मैंने दस लीटर पानी मिला दिया तो दूध दूध नहीं रह जाएगा, दूध पानी हो जाएगा, तो भी वो तो दूध ही रहेगा, लेकिन वो पानी वाला दूध हो जाएगा, वो बात अलग है। पर वहां पे किसी भी अमाउंट तक आप मिक्स कर सकते हो, ऐसा नहीं होगा दो चीजें सेपरेट हो जाए, ऑयल के पार्टिकल उस पानी के अंदर सस्पेंडेड रहेंगे। अरे बोलो हाउ, आया कि नहीं आया? ये बात समझ में आई कि नहीं आई? ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि तुम्हारे पास एक लीटर पानी था और एक लीटर दूध था और उसको तुमने टैंकर में ले जाके डाल दिया और देखा कि कोने से सिमटे हुए ऑयल के मॉलिक्यूल्स रखे हुए हैं या ऑयल ऊपर ऊपर तैराने लगा, पानी पानी में घुल गया, उसको बोला अरे वाह भैया वाह इतना सारा पानी, चलो पानी पानी में घुल जाओ, ऑयल को अलग कर दो। क्या ऐसा होता है कभी? क्या ऐसा होता है? कभी नहीं होता है। तो मीडियम को किसी भी अमाउंट में आप मिलाओ, इमल्शन पे कोई फर्क नहीं पड़ता, इमल्शन इमल्शन बना रहता है। अरे बोलो आया कि नहीं आया? परंतु इसका उल्टा यदि कर दिया जाए, परंतु इसका उल्टा यदि कर दिया जाए तो जो डिस्पर्स फ़ेज़ होगा वो एक तरफ उतराने लग जाएगा और मीडियम अलग रहेगा। जल्दी से बोलो बात चमकी कि नहीं चमकी? मतलब यदि मैं दूध ले लूं और दूध के अंदर तेल मिला दूं तो तेल अलग हो जाएगा और दूध अलग रहेगा, लेकिन यदि दूध में पानी मिला दूं तो पानी दूध के अंदर मिल जाता है। मतलब मीडियम किसी भी अमाउंट तक मिल जाता है, लेकिन जो डिस्पर्स फ़ेज़ होता है वो एक सेपरेट लेयर बना लेता है जब हम उसे इमल्शन में ऐड करते हैं। मेरी समझ में तो बात मैंने समझा दी है और आपको बात समझ में आ भी गई है। अब एक और एग्जाम्पल ले लिया जाए। चलो बेटा बटर के बारे में सोचते हैं। सोचो बच्चों, यदि बटर में मैं यदि बटर में पानी मिला दूं तो क्या बटर के अंदर पानी मिल जाएगा या पानी अलग हो जाएगा? बटर में पानी मिला दूं तो क्या बटर में पानी मिल जाएगा या पानी अलग हो जाएगा? दुनिया जानती है कि पानी अलग हो जाएगा, और यदि पानी अलग हो जाएगा इसका मतलब बटर के अंदर पानी डिस्पर्स फ़ेज़ है। अरे बोलो चमका कि नहीं चमका? पढ़ा पूरी एनसीईआरटी रहा हूं, लेकिन बच्चे एनसीईआरटी ढंग से नहीं पढ़ते हैं, इसलिए लाइंस को मिस कर देते हैं।
तो सबको फील आ गई, सबको फील आ गई। क्या है डिस्पर्स फेज, क्या है dispersion medium, oil in water क्या है, वाटर इन ऑयल क्या है, और इनका एग्जाम्पल क्या है। ऑयल इन वाटर दूध, वाटर इन ऑयल बटर। ठीक बेटा, दूध के अलावा वेनिशिंग क्रीम भी उसका एग्जाम्पल होता है, लेकिन दूध में फील ज्यादा होती है क्योंकि हमने काफी हद तक दूध को देखा होता है। ठीक है, तो मिल्क और वेनिशिंग क्रीम उसका एग्जाम्पल होता है, जबकि वाटर इन ऑयल का जो एग्जाम्पल है वो मैंने आपको बटर, फैट, ये सब एग्जाम्पल हो गया, बटर हो गया, क्रीम हो गया, वो सब एग्जाम्पल है। क्लियर है बेटा? चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है बच्चों, emulsion of oil in water are unstable and sometime they separate into two layers on standing. ये बात सही है। देखो, emulsion of oil in water, यदि पानी को तेल में मिला दिया, सॉरी, यदि तेल को पानी में मिला दिया जाए तो ये इमल्शन अनस्टेबल होता है, और कभी-कभी यदि ऐसा ही छोड़ दिया जाए तो वो सेपरेट आउट भी हो सकता है, मतलब अलग-अलग हो सकता है। यदि दूध को और पानी को आपने ऐसा ही छोड़ दिया काफी काफी दिनों तक, तो हो सकता है कि थोड़ा तेल जो है वो अलग-अलग हो जाए, तेल जो है थोड़ा अलग-अलग हो जाए। क्लियर है बेटा इतनी बात तुम लोगों को? अब सुनो मेरी बात को ध्यान से। हालाँकि अपन फील नहीं कर पाते हैं क्योंकि इतनी देर में या तो दूध खराब हो जाता है और या फिर जो है हम इतने दिन तक उसे रख ही नहीं पाते, तो इसलिए कभी अपन को जनरल लाइफ में फील नहीं आती है इसकी। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। Emulsion of oil in water is unstable and sometimes they get separated into two layers on standing. For stabilization, अरे वाह यार, यदि इमल्शन का स्टेबलाइजेशन करना है तो एक थर्ड कंपोनेंट को ऐड कर देना है। तुमने कई बार ये बात अपने जीवन में महसूस करी होगी, मैं तो हरदम मानता हूं कि केमिस्ट्री और ह्यूमन लाइफ में ज्यादा अंतर नहीं होता है, बस ह्यूमन थोड़ा इमोशनल प्राणी होता है, एटम्स उतने इमोशनल नहीं होते, वो अपनी प्रॉपर्टीज को रिटेन रखते हैं। क्लियर है? अदरवाइज जो है लार्ज स्केल पर यदि देखा जाए तो लार्ज स्केल पर देखने पे तो ये बात समझ में आती है कि लार्ज स्केल पर यदि देखा जाए तो ये बात समझ में आती है कि केमिस्ट्री और ह्यूमन लाइफ में काफी ज्यादा सिमिलरिटी होती है। क्या आपने ये बात महसूस करी है? हम सबके अपने ग्रुप्स होते हैं, मेरा भी ग्रुप था एक कॉलेज में बेटा, मेरे आंख में आंसू आ जाते हैं जब भी मैं ऐसी बातें सोचता हूँ, लेकिन कंट्रोल करना पड़ेगा क्योंकि पढ़ाना है। लेकिन आपके ही ग्रुप की बात कर लेते हैं। आपका ग्रुप होता है, उसमें कई लोग होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं, बहुत सारे बच्चे होते हैं उस ग्रुप में, सुंदर कन्याएं होती हैं और उसके अंदर स्मार्ट लड़के होते हैं। लड़कों को काला रंग दे देते हैं, ज्यादा अच्छी फील आती है। क्लियर है बेटा इतनी बात? स्मार्ट और कन्याएं तो सदा सुंदर होती हैं, तो आओ कन्याओं को भी बना दें, थोड़ी मोटी कन्याएं भी ले लें क्योंकि सारी कन्याएं इतनी दुबली पतली हैं, अच्छा नहीं लगता। आओ थोड़ी तगड़ी और खाती पीती कन्याएं भी हमने ले ली। और नीट की तैयारी में मैंने देखा है क्लासेस में कन्याएं ज्यादा होती हैं, और लड़के कम होते हैं। तो इसमें आपको लड़के दिख गए हैं, कन्याएँ दिख गई हैं। क्या सब लोग को दिख गई है बेटा? क्या सब लोग को दिख गई है? ये एक बड़ा सा ग्रुप है, ये एक बड़ा सा ग्रुप है जो कि बना हुआ है। अब पता लगा, अब पता लगा कि इसमें से इन ग्रुप्स में आपने अक्सर कहानी देखी होगी कि सब लोग आपस में बातचीत नहीं करते हैं। क्या आपने इस बात को कभी महसूस किया है? दो लोगों के बीच बातचीत कम होती है। बीपीएस सर ने एक बार क्लास में डायरेक्टली बोल दिया कि तू इसके साथ जो है ज्यादा दिन से बैठ रहा है, मुझे तेरे पे डाउट हो रहा है, लगता है तुम्हारी शादी करवानी पड़ेगी। ये बात सुन करके वो लोग कॉन्शियस हो गए और आपस में उन्होंने बात करना बंद कर दिया। हालाँकि मेरी अब ऐसी बातों का असर होना कमी हो गया है, मैंने देखा है पहले ऐसी बातें ज्यादा असर कर जाती थी। खैर जो भी हो, मैं ट्राई तो आज भी करता ही रहता हूँ। सुनना, तो इन दो लोगों ने आपस में बात करना कम कर दिया, एक तेल हो गया, एक पानी हो गया। क्या बात क्लियर है बेटा? क्या बात क्लियर है आप लोगों को? लेकिन आपने देखा होगा ये सुंदर कन्या इस स्मार्ट लड़के से बात नहीं करती है, लेकिन एक इमल्सिफाइंग एजेंट होता है हरदम। अनुष्का बेटा, क्या तेरे को पता है इमल्सिफाइंग एजेंट होता है, वो दोस्त होता है, वो दोस्त होता है, वो इसकी बात उस तक पहुँचा देता है और उसकी बात इस तक पहुँचा देता है। कि आप सबने इस बात को महसूस किया है जीवन में? इसको बोलते हैं इमल्सिफाइंग एजेंट, इसको बोलते हैं इमल्सिफाइंग एजेंट, क्योंकि इससे उस, उससे भी दोस्ती है और इसकी इससे भी दोस्ती है, क्योंकि इसके दो प्रकार के हाथ हैं, एक इसका हाथ वहाँ डूबा हुआ है और एक हाथ इसका वहाँ डूबा हुआ है, मतलब जिसमें दोनों टाइप के करेक्टर होते हैं, मतलब जो लड़कियों की भावनाओं को समझ सकता है और जो लड़कों की भावनाओं को समझ सकता है, वो दोनों का दोस्त होता है। विश्वास बहुत ज्यादा हंस रहा है, आ, मुझे लग रहा है उसको कुछ कुछ लग रहा है। तो द थिंग इज दैट वो क्या करता है, वो इसकी भावनाओं को भी समझता है, वो उसकी भावनाओं को भी समझता है, तो वो एक हाथ इसका पकड़ लेता है, एक हाथ उसका पकड़ लेता है और इस बहाने से वो दोनों साथ बने रहते हैं। ये बात तो फील आ गई होगी आप लोगों को। आप लोगों में कौन-कौन इमल्सिफाइंग एजेंट है, जल्दी से अपने अपने नाम बता सकते हो। ये रहा इमल्सिफाइंग एजेंट। इमल्सिफाइंग एजेंट की प्रॉपर्टी है भैया कि उसका एक पार्ट पोलर है और उसका एक पार्ट नॉन पोलर है, उसका एक पार्ट पोलर है और एक पार्ट नॉन पोलर है। वो एक हाथ यहाँ पकड़ाता है और एक हाथ वहाँ पकड़ाता है। वैसे जनरली इमल्सिफाइंग एजेंट्स का खुद कुछ नहीं होता है, वो बेचारे दूसरों को ही पकड़ाएँगे, इधर हाथ पकड़ाएँगे उधर हाथ पकड़ाएँगे और काम बनवा देंगे उनका। क्लियर है बेटा इतनी बात? और बाकी तो जो है कुछ लोग इंडिपेंडेंट होते हैं जिनके पास कुरकुरे होते हैं, लेकिन जिनके पास कुरकुरे नहीं है वो बेचारे गरीब क्या करें, उन्हें तो इमल्सिफाइंग एजेंट की जरूरत पड़ती है। जब दो लोगों में प्रेम बहुत ज्यादा है तो किसी इमल्सिफाइंग एजेंट की जरूरत नहीं है, वो दोनों एक दूसरे के साथ बने रहेंगे, किसी इमल्सिफाइंग एजेंट की जरूरत नहीं है। लेकिन जब एक तेल और एक पानी हो तो उनमें तो दुश्मनी है, तो उस समय हमें इमल्सिफाइंग एजेंट की जरूरत पड़ती है। आई सपोज दैट सभी बच्चों को बात समझ में आ गई। इमल्सिफाइंग एजेंट की दो प्रॉपर्टी होती है, या उसके पास दो एंड होते हैं, उसका एक पोलर एंड होता है, एक नॉन पोलर एंड होता है। नॉन पोलर एंड अपनी पूंछ जो है तेल के अंदर लटका देता है और पोलर एंड अपना हेड जो है वो, वो आ, न, न, पानी के अंदर लटका देता है और इस बहाने जो है वो दोनों भी साथ में बने रहते हैं और बीच में रहते हैं इमल्सिफाइंग एजेंट्स। क्या सबको ये दुख भरी कहानी समझ में आई बेटा? मेरे भी जीवन में ऐसा मैंने कई बार महसूस किया है। अब अब तो वो कॉलेज के दिन नहीं रहे, आप समझ रहे होगे बात को, लेकिन कॉलेज के दिनों में ऐसा हो चुका है कई बार, एक बार नहीं कई बार। लेकिन ठीक है, मतलब it goes on the life, it is the part and the parcel of the life, let's not regret on that. Clear है बेटा? आई सपोज दैट एवरीबॉडी, नहीं विश्वास कोई नहीं सुन रहा है, मैंने दरवाजा लगाया हुआ है और वैसे भी मैंने बोला है मैं क्लास में झूठ बोलता हूँ तो इसके रास्ते जो है बीवी को मैं कंट्रोल कर लेता हूँ, वरना आपको तो पता है कि दूसरी चीज काफी डेंजरस होती है, घरों में आपने देखा ही होगा। ठीक है बेटा, लेकिन मैंने पहले से बता के रखा है, एग्जाम्पल सारे झूठे हैं, प्रोफेशनल है, रोजी रोटी के लिए देने पड़ते हैं, तो इसलिए क्या कहते हैं मेरा डर थोड़ा सा कम है अभी। क्लियर है बेटा सबको इतनी बात? रोजी रोटी के लिए करना पड़ता है, ऐसा मैंने बता दिया है। बच्चों की ब्रेड एंड बटर इन्हीं एग्जाम्पल्स के सहारे चल रही है, इसलिए बीवी कुछ कहती नहीं है। क्लियर है बेटा इतनी बात? लेकिन कुछ बातें सच भी होती हैं, आ, ये बात मैंने धीरे बोली, आपने सुना होगा। तो इमल्सिफाइंग एजेंट सब लोग को बात समझ में आ गई क्या बेटा? क्या बात सबको इमल्सिफाइंग एजेंट समझ में आ गई कि नहीं आ गई? सच्ची सच्ची बोलो यार, आ गई ना समझ में? बस, तो इमल्सिफाइंग एजेंट की प्रॉपर्टी भी आ गई ना समझ में, उसके अंदर दो एंड होते हैं। चलो भाई बहुत बात हुई, अब आगे बढ़ते हैं। इमल्सिफाइंग एजेंट्स के एग्जाम्पल मार तमाम हो सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है बेटा। बस उसके अंदर दो एंड होने चाहिए, वो तेल फेल जो होते हैं सब इमल्सिफाइंग एजेंट हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो बेटा बात करते हैं, चलो जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, जल्दी जल्दी पढ़ते हैं आगे। ये क्या आ गया भाई यार, लगता है पेज पलट गया यार, ये तो बहुत आगे आ गया कैटलिसिस। हाँ भैया जी यहाँ चल रहे थे अपन। तो इमल्शन कैन बी ओके, ये सारे पॉइंट मैं आपको बता चुका हूँ तो कोई जरूरत नहीं है। हाँ ये बात मैं आपको बता दूं कि जो ये इमल्शंस होते हैं, ये ब्राउनियन मूवमेंट, टिल्डन इफेक्ट सब दिखाते हैं। दूध का एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, जल्दी बोलो यार, मैंने आपको दूध का एग्जाम्पल दिया था कि नहीं दिया था? काश की अपनी ऑफलाइन क्लास लग रही होती तो मैं आपसे किसी से बोलता वो ले आओ अपने साथ में, क्या कहते हैं उसको यार, वो जो लाल लाल कलर की होती है ना, लेजर लेजर लेजर, तो मैं क्लास में दूध ला के आपको एक्सपेरिमेंट करके बताता, लेकिन कोई बात नहीं, अब जब होगा पांच से लगेगी। अच्छा बहुत बढ़िया, नंदनी ने पूछा है पांच से लगेगी, शायद उसको बताया है कि पांच से ऑफलाइन क्लास लगेगी, ठीक है। पर अभी कोई घर से बाहर मत निकलना, मैं आपको बता दूं शहर में स्थिति अच्छी नहीं है, हॉस्पिटल खाली नहीं है, तो इसलिए मैं आपको बताऊं कि सब लोग अपना बिल्कुल जो है ना वो करो, क्या कहते हैं उसको, वो मतलब प्रिकॉशन लेकर के बिल्कुल हॉस्टल के अंदर बंद करके दुबक के अपन को बैठना, कोरोना की रिस्पेक्ट करनी है, वरना वो वाट लगा देता है। समझ गया ना मेरी बात को? और पाँच तक यदि अपन पूरे इंदौर के लोग ऐसे ही बैठे रहेंगे तो ईश्वर की दया से पाँच तक कोरोना मैया थोड़ी शांत हो जाएँगी और उसके बाद अपन जो है वापस से मिल सकते हैं। जैसे पहले गाने गाया करते थे क्लास में, वैसे गाने गा लेंगे, कभी कभी भी टाइम मिला तो पढ़ भी लेंगे। क्लियर है बेटा इतनी बात? चलो आगे बढ़ते हैं। तो बात चल रही थी emulsion. Emulsion can be broken into constitute liquid by heating, freezing and centrifuging. ठीक है बेटा, तो ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपको पता होगा बेटा, आपको पता होगा जब आप छोटे थे और नानी के घर जाते थे, बड़ा प्यारा होता है नानी का घर सब लोगों को, हमें भी था, हम भी जाते थे, नानियाँ खूब जम के खिलाती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्लियर है? दादियाँ भी खिलाती हैं, लेकिन नानियों का प्रेम बिल्कुल अलग होता है। क्लियर बेटा? तो क्या हुआ, और तुमने देखा होगा नानियाँ जो हैं वो खैट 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 ऐसे करती थी, अंदर जो है दूध रहता था, मठा निकलता था, और नया नया जो है नैनू जिसको हम बुंदेलखंड में बोलते हैं, आप लोग के यहाँ मक्खन बोलते होंगे या कुछ और बोलते होंगे, वो निकलता था और यूँ लेकर के चाटते हुए चले जाते थे बड़े ऐश के साथ, पब्लिक को दिखाते हुए। इतने बड़े राजा थे हम उस जमाने में, सच्ची बोले तो आम, वो हेल्थ और वो खाना और वो खुशियाँ और वो गेम्स रहे ही नहीं। तो मेरे को वो बात याद आती है कि यदि मुझे इमल्शन को सेपरेट आउट करना है दो फेजेस को, तो नानी क्या करती थी, नानी खैट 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 ऐसे करती थी और हम वहीं उस मटके के पास बैठे रहते थे और सोचते थे कि थोड़ी देर में नैनू निकलेगा। बिल्कुल भी पेशेंस नहीं था। जस्ट जैसे ही वो अपीयर होना चालू होता था हम कहते थे नानी आ गया, नानी आ गया, और उसके बाद नानी बड़े प्यार से वो लेके हमारे हाथ पे रख देती थी और हम चाटते हुए शहंशाह बने हुए बाहर निकल जाते थे। याद आया क्या बच्चों आपको? उसी को सेंट्रीफ्यूजिंग बोल दिया गया है और जो अपन ने बचपन में किया है। इसके रास्ते अपन कोलाइडल सॉल्यूशन को, इमल्शन को खत्म कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, हम बचपन से देखते आ रहे हैं इन चीजों को। साइंस के मजे लेना चाहिए, मैं तो हरदम बोलता हूँ। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। कल ही मैंने अपने बच्चों को फिजिक्स का एक्सपेरिमेंट करके दिखाया और मैंने बोला देखो बेटा चलो आओ एक काम करते हैं, इंडक्शन का एक्सपेरिमेंट करते हैं। उनको मजा आ गया, उनको उनका बैलून वैलून चिपक गया उनका जो है दीवार पे, वो काफी खुश हो गए उससे। बाकी तो इतने इंस्ट्रूमेंट हमारे पास थे नहीं, लेकिन थोड़े-थोड़े एक्सपेरिमेंट करते रहने चाहिए, इससे बच्चों को साइंस में इंटरेस्ट जागृत होता है। आपको भी घर पे करने चाहिए। बैलून लेकर के ऐसे करके रगड़ दो बेटा, ऐसे करके रगड़ दो और लेके उसको दीवार पे चिपका दो। आपको तो पता है उस पर कुछ ना कुछ चार्ज आ जाएगा और वो दीवार पे चिपक जाएगा। ठीक है बेटा, चलो अब आगे की बात करते हैं। Colloids around us, colloids around us की बात करते हैं कि हमारे चारों तरफ कोलाइड्स क्या-क्या होते हैं। जो हम कपड़े पहनते हैं वो कोलाइडल है, छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बने हुए हैं। मील जो हम खाते हैं वो कोलाइडल है। वुडन फर्नीचर जो यूज करते हैं हम वो कोलाइडल है, क्योंकि छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बना हुआ है।
हाउस we live in वो कोलाइडल है। न्यूज़पेपर जो रीड करते हैं उसमें कोलाइडल पार्टिकल्स होते हैं, तो हमारी दुनिया कोलाइडल पार्टिकल्स से घिरी हुई है। क्लियर है बेटा? आओ थोड़ी सी और बात करें। Following are interesting noteworthy example of the colloid. Blue colour of the sky, आपको पता है आज ब्लू है पानी पानी, लेकिन स्काई भी ब्लू होता है। और स्काई ब्लू क्यों होता है? क्योंकि जब सूर्य से रेखाएं आती हैं तो वो डस्ट से रिफ्लेक्ट होती हैं, और जब उससे स्कैटर होती हैं तो ब्लू लाइट स्कैटर होती है, तो वही ब्लू हमको स्काई दिखाई देता है। आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, ये कोलाइडल पार्टिकल का एक एग्जाम्पल हो गया। एक फॉग होता है, मिस्ट होता है और रेन होता है। आपको पता है छोटे छोटे जो एयर के, आ, चलो एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले जब large mass of air containing dust particle, Raman effect, yes, तो क्या होता है बेटा, अपन बात कर रहे थे when a large mass of air, बहुत सारी एयर है उसके अंदर डस्ट पार्टिकल प्रेजेंट है, ठीक है बेटा, is cooled below its dew point, उसको कूल किया जाता है ड्यू पॉइंट से नीचे, तो मॉइस्चर आके उन डस्ट पार्टिकल पे सेटल डाउन हो जाता है। अनफॉर्चुनेट बात क्या है कि जिस समय वो मॉइस्चर आके उन डस्ट पार्टिकल पे सेट होता है बेटा, उस समय कुछ डेंजरस गैसेस भी एब्जॉर्ब हो जाती हैं और वो डस्ट पार्टिकल हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में अंदर चले जाते हैं और वो तरह तरह की बीमारियां करते हैं। दिल्ली की हालत खराब है, क्या आप जानते हो इस बात को? दिल्ली में बेटा इतनी सारी गाड़ियां चलती हैं, बहुत सारा डस्ट होता है, ऊपर से यदि कमी हो तो फिर वो फरारी जलाना चालू कर देते हैं, तो थोड़ा सा और ज्यादा जो है धुआं डस्ट वहां पे इकट्ठा हो जाता है। और फिर क्या होता है, दिल्ली में टेम्परेचर भी कम होता है, तो ठंडों में ये प्रॉब्लम ज्यादा होती है। जल्दी एग्री करो, क्या दिल्ली में प्रॉब्लम ठंडों में चालू होती है? क्योंकि उस समय जब ठंड है तो टेम्परेचर लो है, टेम्परेचर लो है तो जो वाटर के मॉलिक्यूल झक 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 ऐसे चल रहे थे, वो ऐसे न चल करके कैसे चलते, झक झक झक। क्यों? क्योंकि अब टेम्परेचर गिर गया, टेम्परेचर गिर गया तो एनर्जी नहीं रही, जब एनर्जी नहीं तो इतना जोरदार डांस नहीं कर सकते। तो वो क्या होगा, वो आपस में मिलना चालू हो जाएंगे, वो आपस में कंडेंस हो जाएंगे और वो कंडेंस होकर के एक जो है वाटर का ड्रॉपलेट बना लेगा, एक छोटू सा ड्रॉपलेट बना देगा, वो डस्ट पार्टिकल के ऊपर आके जमा हो जाएगा। अनफॉर्चुनेटली उसी डस्ट पार्टिकल के ऊपर आकर के कुछ गैसेस एब्जॉर्ब हो जाएंगी और वो जब अंदर जाएगा तो तरह तरह की बीमारियां करवाएगा। कार्सिनोजेनिक होता है, कैंसर करवाता है। आपने देखा होगा कि कैंसर के केसेस बहुत बढ़ने लग गए हैं, ये हमारे चारों तरफ किसी कोरोना से कम नहीं है, इसको भी जल्दी से अपन को निपटना पड़ेगा। चलो आगे बढ़ते हैं, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का ये पार्ट है। क्लाउड और एरोसोल, आपको तो पता है बेटा एरोसोल क्या होता है। एयर के अंदर या एयर के अंदर जब आप किसी चीज को गैस के अंदर मिलाते हो तो अपन एरोसोल बनाते हैं, मैंने आपको पढ़ाया था। Clouds are aerosol having small droplet of water suspended in the air. Water आके एयर के अंदर सस्पेंड हो जाता है, उसको बोलते हैं aerosol. And account of condensation in the upper atmosphere, जब अपर एटमॉस्फेयर में जाते हैं ये छोटे छोटे कोलाइडल ड्रॉपलेट आपस में इकट्ठे हो जाते हैं और इनका साइज बड़ा हो जाता है। और इनका जब साइज बड़ा होता है बेटा, और जब क्लाउड आते हैं, इधर से क्लाउड आया, इधर से क्लाउड आया, अब चार्ज कोई सा भी हो सकता है क्लाउड के ऊपर, वो डिपेंड करता है। चार्ज मैंने आपको बताया था, याद करो लास्ट टाइम ऑफलाइन क्लास में मैंने आपको बोला था, जब दो चीजें आपस में रगड़ी जाती हैं तो क्या उनके मास बदल जाते हैं? तो आपने उत्तर दिया था हाँ सर बदल जाते हैं, क्योंकि एक से इलेक्ट्रॉन कूद के दूसरे की तरफ चला जाता है, तो there is slightest change in the mass. बोलो याद है सब लोगों को? याद है सब लोगों को? तो बेटा क्लाउड पे कौन सा चार्ज आ गया हमको कुछ नहीं पता, क्लाउड पे कौन सा चार्ज आएगा हमको कुछ नहीं पता। बाय डिफॉल्ट इस तरफ से आ रहा था वो और इस तरफ से आ रही थी वो, मतलब दो अपोजिट चार्जेस, और वो चार्जेस कहाँ चढ़े हुए थे? क्लाउड के ऊपर चढ़े हुए थे। और क्लाउड जब आपस में मिले, बूम, हाँ, तो, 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 बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस होगी, बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस होगी, पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज मिलेंगे। अरे बोलो हो, बोलो हो। और क्या कोलाइडल साइज के पार्टिकल खत्म हो जाएँगे क्योंकि चार्जेस खत्म? यार जल्दी जल्दी बोलो यार, कोलाइडल साइज के पार्टिकल खत्म, तो कोलाइडल साइज के पार्टिकल खत्म, तो क्या बहुत सारे कोलाइडल साइज के पार्टिकल अब आपस में मिलकर के बड़ा साइज बना लेंगे? और यदि उन्होंने बड़ा साइज बना लिया तो अंडर द ग्रेविटी फोर्स क्या वो नीचे गिर जाएँगे? क्या वो नीचे गिर जाएँगे? आपको बताऊं, कुछ ऐसे बदमाश देश हैं चाइना टाइप के जो कि आर्टिफिशियल रेन करवा लेते हैं। कुछ ऐसे बदमाश देश हैं चाइना टाइप के जो कि आर्टिफिशियल रेन करवा लेते हैं। पिछली बार जो है उत्तराखंड में एक बार त्रासदी हुई थी, कई साल पहले की बात है, तब किसी ने बोला ये चाइना का इसमें हाथ है, चाइना ने आर्टिफिशियल रेन करवाई है, एकदम जो है बहुत सारा रेनफॉल हो गया। आपको क्या पता लगाना, आपको ये पता लगाना है इन चार्जेस पे, इन क्लाउड्स पे मेनली कौन सा चार्ज है। अब बहुत सारा क्लाउड इकट्ठा है, अपन ने क्या किया, अपन हेलीकॉप्टर से ऊपर गए, अपन हेलीकॉप्टर से ऊपर गए और अपन ने जाके क्या हुआ, अपोजिट उस पर मार दिया, अपोजिट उस पर क्या हुआ, इलेक्ट्रोलाइट मार दिया। क्या चार्जेस न्यूट्रलाइज हो जाएँगे और धार दी से रेन नीचे गिर जाएगी और सारी की सारी रेन नीचे गिर जाएगी, बाढ़ आ जाएगी। लेकिन ऐसा काम हम भले लोग हैं, हम नहीं करते, बदमाश लोग चूहा बिल्ली खाने वाले ऐसा काम करते हैं। क्या बात सबको क्लियर है बेटा? अपन तो अच्छे लोग हैं। खैर I hope so यहाँ तक सब बच्चे क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं बेटा। आर्टिफिशियल रेनफॉल का सबको कंसेप्ट समझ में आ गया, चीन कैसे ही रेनफॉल करवाता है ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। क्लियर? ओके चलो भाई, फूड फूड आर्टिकल्स बहुत सारे होते हैं, जैसे मिल्क हुआ, बटर हुआ, ये सब जो है कोलाइडल सोल्यूशन के पार्ट है। हलवा, अरे वाह, halwa is a part of food article which is colloidal in size. Fruit juices, very nice. फिर ब्लड, ये तो हम पढ़ चुके हैं। ब्लड, ब्लड में सबसे बड़ा प्रोटीन कौन सा है? ब्लड में सबसे ज्यादा परसेंटेज किस प्रोटीन का होता है? क्या वो एल्बुमिन, एल्बुमिन होता है बेटा? तो in colloidal solution albuminate substance are present. Static action of alum, आपको याद होगा बेटा। और प्रोटीन के ऊपर कौन सा चार्ज होता है? अच्छा, ब्लड का मीडियम, ब्लड, ब्लड का पीएच क्या होता है? स्लाइटली बेसिक या स्लाइटली एसिडिक? क्या हाईली एसिडिक या हाईली बेसिक? 7.4 बोली नम्रता, बिल्कुल सही बेटा, इसका मतलब स्लाइटली एल्कलाइन होता है। और बताओ स्लाइटली एल्कलाइन मीडियम में प्रोटीन के ऊपर कौन सा चार्ज होगा? स्लाइटली एल्कलाइन मीडियम में प्रोटीन के ऊपर कौन सा चार्ज होगा? अरे भैया नेगेटिव चार्ज होगा, क्योंकि COOH रिएक्ट कर जाएगा बेस के साथ।
सीओएच रिएक्ट कर जाएगा बेस के साथ और H plus आयन अपने साथ ले जाएगा, सीओ नेगेटिव हो जाएगा। तो मेन चार्ज जो एग्जिस्ट करेगा नेगेटिव चार्ज एग्जिस्ट करेगा। इसलिए मैंने आपसे बोला था जो, जो आपके पास ब्लड के दो कंपोनेंट होते हैं, बताओ कौन कौन से होते हैं ब्लड में, जिसमें प्रोटीन होता है वो कंपोनेंट मेनली कौन सा है? प्लाज्मा है। तो प्लाज्मा के अंदर मेन चार्ज कौन सा है बेटा? नेगेटिव चार्ज है। अरे बोलो यार कौन सा चार्ज है? मेन चार्ज नेगेटिव चार्ज है। क्या बात समझ में आ रही है सब लोग को? तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए अपन एलम लगा देते हैं। आपने देखा होगा पापा लोग कई बार दाढ़ी बनाते हैं तो उसके बाद में यदि दाढ़ी में कहीं कट लग गया है, ना भी लगा, तो वो फिटकरी घिसते रहते हैं। क्या देखा है कि नहीं देखा है? जो ग्रामीण पृष्ठभूमि से आते होंगे उन सबको पता है फिटकरी घिस लेते हैं। क्यों फिटकरी घिस लेते हैं? क्योंकि फिटकरी के ऊपर होता है एल्युमिनियम प्लस थ्री और ब्लड के ऊपर चार्ज होता है नेगेटिव, तो जब घिसेंगे तो दोनों चीजें एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगी, न्यूट्रलाइज कर देंगी तो प्रेसिपिटेट बन जाएगा और ब्लड का थक्का जम जाएगा। आया कि नहीं आया? बोलो, आ गया सब लोग को? क्लियर है बेटा सबको इतनी बात? कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं? ठीक बेटा। सॉइल में जो है कोलाइडल नेचर की होती है सॉइल, सॉइल जो होती है कोलाइडल नेचर की होती है। Soil adsorb moisture and nourishing materials, खैर ठीक है। ये फॉर्मेशन ऑफ डेल्टा, डेल्टा समझते हो आप बेटा? मुस्कान बेटा क्या करते हो तुम, हर बार बोल देते हो नहीं आया किसी बात में, ये क्या बात हुई बच्चे? मतलब ये बात तुम्हें समझ में नहीं आई। एलम में एल्युमिनियम प्लस थ्री होता है, ब्लड के अंदर नेगेटिव चार्ज होता है, दोनों एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगे। एल्युमिनियम के टकले पे प्लस थ्री का चार्ज होता है, ब्लड पे नेगेटिव चार्ज होता है, दोनों एक दूसरे को न्यूट्रलाइज कर देंगे। बात समझ में नहीं आई फिर बेटा क्यों बोला नहीं आया है? चलो आगे बढ़ते हैं। Formation of the delta, delta की बात करते हैं। क्या तुमने कभी डेल्टा सुना है? नदियों में डेल्टा होते हैं? अरे जल्दी बोलो यार, क्या सबको पता है नदियों में डेल्टा होते हैं? अरे यार बोलो यार। और नदियां आती कहाँ से? नदियां आती हैं पहाड़ से। नदी कहाँ से आती है? नदी आती है पहाड़ से। अब सोच बेटा, नदी आई पहाड़ से, कहाँ से आई नदी? नदी आई पहाड़ से। ये लहराती हुई नदी आई पहाड़ से, करेक्ट है। क्या नदी बेटा माउंटेन से होती हुई आती है? क्या नदी माउंटेन से होती हुई आती है? तो क्या नदी माउंटेन से बहुत सारा अपने साथ में सॉल्ट्स लेके आएगी? अरे बोलो यार। और सॉल्ट क्या लेके आएगी? और फिर नदी प्लेन से निकलती है, तो मेन अर्थ क्रस्ट में क्या चीज होती है? क्या सिलिका होता है? जल्दी बोलो यार। क्या सिलिकेट्स होते हैं वहां पर? तो जो सिलिकेट्स होते हैं उनके ऊपर कौन सा चार्ज होता है बेटा? क्या उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है? जल्दी बोलो आओ। क्या उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है बेटा? हाँ, उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है। तो क्या हुआ बेटा? तो बात ये हुई कि नदी के अंदर जो चीजें थी उसमें थी मिट्टी, और मिट्टी में है नेगेटिव चार्ज, और वो जाकर के मिली किससे बेटा? आपको तो बात समझ में आ गई होगी कि वो मिली किससे बेटा? वो मिली जा जाकर के समुद्र से। ये रहा समुद्र। क्या बात क्लियर है सबको? अब क्या होता है बेटा, आज ही मैं किसी की शायरी सुन रहा था कि नदियां आके समुद्र में मिलती हैं, हम समुद्र हैं कभी नदी में जाके नहीं मिलते। ये बात भी गलत है। देखो बेटा, जिस समय वो दोनों मिलते हैं, समुद्र नदी में घुसता है, नदी समुद्र में घुसती है। सच बात तो ये है। क्लियर है इतनी बात?
क्लियर है थी बात सबको? समुद्र की अपनी सीमाएँ हैं, नदी का अपना एक एंड है, वो बात करेक्ट है कि नदी बहुत डिस्टेंस से ट्रेवल आती हुई बड़े साइज में मिल जाती है, तो हम बोल देते हैं कि डायरेक्शन ऑफ फ्लो के आधार पर ये बात हम बोल देते हैं। लेकिन थोड़ा सा समुद्र भी इसके अंदर घुसता है और थोड़ी सी नदी भी इसके अंदर घुसती है, सब लोग को ये बात मानना पड़ेगा। क्लियर है? सब लोग को ये बात मानना पड़ेगी कि नदी भी अंदर घुसती है और समुद्र भी अंदर घुसता है। तो आपको क्या ये बात समझ में आ रही है कि समुद्र में होते हैं इलेक्ट्रोलाइट जिन पे है पॉजिटिव चार्ज, और वो क्या पॉजिटिव चार्ज इधर से आने वाले नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज कर सकता है, या यहाँ से कोई नेगेटिव चार्ज यदि आया तो उसको समुद्र के अंदर प्रेजेंट नेगेटिव चार्ज जो है इसके पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज कर देगा और इसके नेगेटिव चार्ज को इसका पॉजिटिव चार्ज न्यूट्रलाइज कर देगा। क्या बात चमकी कि नहीं चमकी? क्या इनका जो मिलन होगा, इनका जो मिलन होगा तो मिट्टी वहाँ सेटल होने लग जाएगी, और यदि मिट्टी वहाँ पे सेटल होने लग गई बेटा तो वहाँ पे क्या होगा, वो सरफेस उठना चालू हो जाएगी। जब ऐसा ही काम बरसों तक, सदियों तक, हजार हजार वर्ष तक चलता रहेगा तो एक दिन ऐसा होगा कि मिट्टी पानी के स्तर से ऊपर उड़ जाएगी और नदी जो होगी वो बट जाएगी दो धाराओं में, और बीच में जैसे ये फिंगर्स हैं, बीच में आ जाएँगे ये फिंगर्स, इधर एक धारा, इधर एक धारा, और बन गया क्या डेल्टा। अरे बोलो आया कि नहीं आया? इसलिए बनता है बच्चों डेल्टा। ठीक है, तो इसी का एप्लीकेशन है बेटा। आपने देखा होगा कई बार गाँव में गंदा पानी भर लाते हैं, कई बार गाँव में पानी भर लाते हो, मटमैला होता है, और माँ क्या करती है, माँ जो है फिटकरी निकाल के उस पानी में घुमा देती है और थोड़ी देर बाद पानी साफ हो जाता है, क्योंकि उस पानी के अंदर होती है मिट्टी, मिट्टी पे होता है नेगेटिव चार्ज, माँ लाती है फिटकरी, फिटकरी में होता है एल्युमिनियम प्लस थ्री, वो उस मिट्टी के नेगेटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज कर देता है और मिट्टी के जो कोलाइडल साइज के पार्टिकल होते हैं वो नीचे सेटल डाउन हो जाते हैं। आया कि नहीं आया? क्लियर है बेटा? ये हो गया बच्चों क्या एप्लीकेशन, एप्लीकेशन ऑफ कोलाइड्स हो गया ये। कोई दिक्कत कोई परेशानी बेटा, कोई दिक्कत कोई परेशानी इसमें किसी को भी नहीं है। वेरी नाइस, वेरी गुड। चलो अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े बेटा तो अब हम आते हैं किस पर, एप्लीकेशन ऑफ कोलाइड्स में। एप्लीकेशन ऑफ कोलाइड्स में सबसे पहले colloids are widely used in industry. Following are some examples. Number one, electrical precipitation of the smoke. आपको बताऊँ बेटा, जब बड़ी-बड़ी चिमनियों से बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज में, ये लो भाई, ये बना दिया उन्होंने, बड़ी-बड़ी चिमनियों से बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज में जब स्मोक निकलना होता है तो जिस मुहाने पे स्मोक को निकलना होता है उस मुहाने पे वो इलेक्ट्रोड्स को लटका देते हैं। हाई वोल्टेज इलेक्ट्रोड, थर्टी थाउजेंड वोल्ट और मोर, ये हाई वोल्टेज क्रिएट किया हुआ है। अब आप सोचो, जब धुआं यहाँ से क्रॉस होगा तो धुएं के अंदर वेरियस गैसेस हो सकती हैं और उस पर अलग-अलग टाइप का चार्ज हो सकता है बेटा। डस्ट पार्टिकल्स के ऊपर चार्ज हो सकता है, जो कार्बन इमिट हो रहा है उसके ऊपर चार्ज हो सकता है। अरे जल्दी बताओ यार, हो सकता है ना। तो क्या ये इलेक्ट्रोड्स अपोजिट चार्जेस को अपनी ओर खींच लेंगे? और यदि खींच लिया तो उनका चार्ज खत्म हो जाएगा, और यदि उनका चार्ज खत्म हो गया तो वो नीचे आके सेटल हो जाएंगे, प्रेसिपिटेटेड ऐश नीचे चली जाएगी, और जो चिमनियों से बाहर निकलेगा धुआं उसमें डेंजरस गैसेस कम होंगी बच्चों, उसमें डेंजरस गैसेस कम होंगी। क्या बात क्लियर है बेटा सबको? वरना मैं आपको एक बात बताऊं, जहां ये इंडस्ट्री लगेगी ना, इसके किलोमीटर्स तक कोई जीवन नहीं होगा, क्योंकि इतनी डेंजरस गैसेस निकलेगी कि वो उसके आसपास के सारे जीवन को खत्म कर देगी। ना ह्यूमन रहेगा, ना पेड़ पौधे रहेंगे, सब जीवन खत्म हो जाएगा। इसलिए बेटा जब अपन चैप्टर मेटलर्जी पढ़ते हैं ना, तो इसका एक पांचवा स्टेप होता है जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Other than concentration of the ore, beneficiation of the concentration of the ore, oxidation, reduction and then purification, एक स्टेप होता है कि जो भी मटेरियल इसके बाई प्रोडक्ट निकले हैं उनका सही सही तरीके से ट्रीटमेंट करना। That is the fifth step of metallurgy. आया बेटा समझ में? क्लियर है? तो हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पर बड़ी-बड़ी चिमनियों में इस टाइप की व्यवस्था बना करके स्मोक को प्रेसिपिटेट कर देते हैं। The precipitator is called as Cottrell precipitator. Cottrell precipitator smoke को प्रेसिपिटेट करने के काम आंदा है। क्लियर बच्चों? आओ और आगे की बातें करें। प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर, क्या थोड़ी देर पहले मैंने आपसे बात कर ली प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर की, मैंने बात करी थी ना, एलम फिटकरी घुमा देते हैं और मिट्टी नीचे सस्पेंड हो जाती है, मिट्टी जो सस्पेंडेड रहती है नीचे सेटल हो जाती है। क्लियर है? वेरी नाइस। चलो मेडिसिन की बात करते हैं। Most of the medicine are colloidal in nature. ज्यादातर जो मेडिसिन होती हैं कोलाइडल होती है नेचर में। फॉर एग्जाम्पल एरागराय argyrol of silver sol is used in eye lotion. Argyrol is used in eye lotion. Colloidal antimony को काला अजर में यूज करते हैं, अजार बोलते हैं उसको, मैं काला अजर करके याद कर लेता हूँ उसको। फिर कोलाइडल गोल्ड जो है इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगा देते हैं, दैट फॉर्म्स गोल्डन आवर, मजाक की बात है। तो कोलाइडल गोल्ड जो है इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाते हैं उसका, ठीक है। और milk of magnesia acidity, stomach disorders, इनको ट्रीट करने के काम आता है, क्योंकि बेसिक होता है नेचर में, तो एसिडिटी जहां पर हो रही होती है वहां पे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का अपन प्रयोग कर लेते हैं। Colloidal medicine are more effective because they have larger surface area. Size छोटा होता है ना बेटा कोलाइडल पार्टिकल का, तो उनका सरफेस एरिया क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। साइज छोटा करते हैं तो सरफेस एरिया क्या होता है, बढ़ जाता है। तो कैसे बढ़ जाता है? बड़े साइज के पार्टिकल को आप जब तोड़ोगे तो सरफेसेस बढ़ जाएंगी, नंबर ऑफ सरफेस बढ़ेगी तो सरफेस एरिया बढ़ जाएगा, ठीक है बेटा। इसके बाद टेनिंग करते हैं। एनिमल हाइड्स, जो एनिमल की खाल होती है ना, वो कोलाइडल होती है नेचर की। When the hide which is positively charge, hide जो होती है, when a hide which is positively charge is soaked in tannin, tannin consist of negatively charge colloidal parti-, uh, particles, ठीक है बेटा। तो जो, अ, खाल होती है, जो हाइड होती है, उसके अंदर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल होते हैं, उसको अपन टेनिन के अंदर रखते हैं। टेनिन पे होता है नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज आपस में मिलते हैं और न्यूट्रलाइजेशन हो जाता है। इससे लेदर थोड़ा हार्ड हो जाता है और हमारे काम आने लग जाता है। So the term is called as, the process called as tanning. Chromium salt are also used in place of tannin. Clear है बेटा? चलो, cleansing action of soap and detergent, क्या इसका बारे में अपन बात कर चुके हैं? डिटर्जेंट और सोप के एक्शन के बारे में मिसेली फॉर्मेशन ब्ला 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 पढ़ाया था, याद है सबको? याद है? वेरी गुड। चलो भाई, इसके बाद फोटोग्राफिक प्लेट और फिल्म्स पे प्रयोग करते हैं। कोलाइडल नेचर का होता है, है ना। फोटोग्राफिक प्लेट और film are prepared by coating an emulsion of light sensitive silver bromide in gelatin over glass plate और सेलुलॉइड फिल्म। इस लाइन को बिल्कुल ऐसे ही देख लेना है, यूजेस में खूब आता है। रबर इंडस्ट्री में latex is a colloidal solution of rubber particle which are negatively charged. Rubber is obtained by coagulation of latex. In sentences को ऐसे ही पढ़ लेना है, इंपॉर्टेंट है, आपको पता है। इसके बाद में क्या आता है? इसके बाद आता है industrial product, paint, ink, synthetic plastic, rubber, graphite, lubricant, cement etcetera, colloidal solution. एक बार सिर्फ मोटा मोटा पढ़ लेना है और इसी के साथ ये चैप्टर का ये पार्ट जो है वो खत्म हो जाता है, ठीक है बच्चों। लेकिन मैं आपको फिर भी बताना चाहता हूँ कुछ चीज। क्या इतनी बात सबको क्लियर है? कोई दिक्कत कोई परेशानी तो नहीं हुई बेटा? यहाँ तक चैप्टर सबको कंफर्टेबल है बच्चों? तो मैं आपको एक चीज और पढ़ा देता हूँ इस चैप्टर में, और वो क्या थी? वो थी गोल्ड नंबर। तो आप कहें तो गोल्ड नंबर और पढ़ा दूं। कितना समय हमारे पास बचा हुआ है बताएं मुझे, हमारे पास कितना समय बचा हुआ है? 25 मिनट बचे हुए हैं, बहुत सारा समय हमारे पास, टू मच टाइम भी है। चलो बेटा ये हो गया, ठीक है। तो अब जो है मैं आपको एक टर्म पढ़ा देता हूं, उस शब्द का मतलब होता है बेटा क्या? गोल्ड नंबर, ठीक है ना, गोल्ड नंबर। आपको याद होगा मैंने आपको प्रोटेक्टिव एक्शन में ये बात बला-, बताई थी कि हम लायोफोबिक, लायोफोबिक सॉल्ट जो होते हैं उनके ऊपर, लायोफोबिक सॉल्ट जो होते हैं उनके ऊपर आप लायोफिलिक सॉल्ट्स को मिला देते हैं, ठीक है बेटा। अब वो लायोफिलिक सॉल्ट्स क्या करते हैं, लायोफोबिक सॉल्ट्स को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए एक शब्द यूज किया गया है गोल्ड नंबर, और गोल्ड नंबर क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है बेटा। कवरिंग कर देते हैं, बिल्कुल सही।
एक शब्द होता है जिसका मतलब है gold number. Gold number clear है बेटा? तो गोल्ड नंबर का क्या मतलब है समझना। The term was used by Zsigmondy. इनके माता पिता ने इनका नाम बहुत प्यार से रखा जिगमोंडी। ठीक है बेटा, दिख रहा है सब लोगों को। This term was used by Zsigmondy. Clear है? चलो, इन्होंने क्या कहा? इन्होंने ये कहा कि gold number, it is the number of milligram of hydrophilic colloid, it is the number of milligram of hydrophilic colloid. Zsigmondy ने इसके बारे में बताया था और उसने क्या बोला जिगमोंडी ने, it is the number of milligram of hydrophilic colloid added to hydrophilic colloid added to, it is number of milligram of hydrophilic colloid that will just prevent colloid that will just prevent, that will just prevent precipitation of 10 ml of precipitation of 10 ml of gold salt that will just prevent precipitation of 10 ml of gold sol, standard gold sol on addition of standard gold sol on addition of 1 ml of on addition of 1 ml of 10% NaCl solution. 10% NaCl solution. गड़बड़ हो रही है क्या? पूरा नहीं दिख रहा क्या बेटा? नहीं दिख रहा है पूरा। अब पूरा दिख रहा है, ठीक है ना? अब पूरा दिख रहा है। It is number of milligram of hydrophilic colloid that will just prevent precipitation of 10 ml of standard gold sol on addition of 1 ml 10% NaCl solution. देखो भाई, हमने लिया हुआ है स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल, हमने लिया है स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल। तुम मुझे बता सकते हो गोल्ड सॉल पे कौन सा चार्ज होता है? गोल्ड सॉल पे कौन सा चार्ज होता है? कौन बच्चा मेरे को बताएगा ये बात? गोल्ड सॉल पे कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव के नेगेटिव? गोल्ड सॉल पे नेगेटिव चार्ज होता है बच्चों, नेगेटिव चार्ज होता है। याद करो आप, सल्फाइड अल्फाइड चढ़ा देते हो ऊपर, नेगेटिव चार्ज होता है इनके ऊपर, ठीक है ना। सुनो, तो स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल हमने लिया हुआ है, और कितना लिया हुआ है स्टैंडर्ड गोल्ड सॉल? हमने लिया है 10 M L of standard gold sol. ये कितना लिया है हमने? 10 M L standard gold sol लिया हुआ है, ठीक। और बाहर से एक चीज मिला रहे हैं जो इसको खत्म कर देगा, और वो जो चीज एक मिला रहे हैं, 10 M L of standard gold sol लिया है, और वो जो एक चीज इसमें मिलाई जा रही है वो क्या मिलाई जा रही है? 1 M L of 10% NaCl। 10% है लेकिन है एक ही एम एल है। इसका जो पॉजिटिव चार्ज है उसके नेगेटिव चार्ज को आके खत्म करने वाला है। इसका जो पॉजिटिव चार्ज है उसके नेगेटिव चार्ज को आके खत्म करने वाला है, करने वाला है ना, करने वाला है ना। इसमें अब हम इसका प्रोटेक्शन करेंगे। ये रहा, ये रही हीरोइन, ये रही हीरोइन, और ये रहा आओ शक्ति कपूर, ये रहा आओ शक्ति कपूर। क्या बात समझ में आ रही है? ये शक्ति कपूर इस हीरोइन को खत्म कर देगा। क्लियर है बेटा? तो यहाँ से एक प्रोटेक्टिव कोलाइड आएगा जो कि आप में से कोई होगा और आकर के इस हीरोइन को बचा लेगा। ठीक है बेटा। ये इसका कितना एमएल लगता है? It is number of milligram of hydrophilic colloid. यहाँ से अपन एड, ऐड करेंगे और यहाँ से किसको ऐड करेंगे? हाइड्रोफिलिक कोलाइड को। और ये हाइड्रोफिलिक कोलाइड कौन है? याद करो बेटा, ये हाइड्रोफिलिक कोलाइड वो सुंदर कन्या है जिसने आर्यन को बचा लिया था। क्या तुम लोगों को याद आ गया बेटा? ये हाइड्रोफिलिक कोलाइड वो सुंदर कन्या है जिसने आर्यन को बचा लिया था। और जितना कम लगेगा उतनी उसकी प्रोटेक्टिंग पावर होगी, जितना कम लगेगा उतनी उसकी प्रोटेक्टिंग पावर होगी। सुंदर कन्या को बहुत लोगों को कन्विंस करना पड़ा, बहुत मेहनत करनी पड़ी, तब जाके आर्यन को बचा पाए। तो अपन सुंदर कन्या की प्रोटेक्टिंग पावर उतनी सारी नहीं बोलेंगे। क्या बात सबको समझ में आ रही है? लेकिन यदि मान लो सुंदर कन्या को ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, उसको सिर्फ इतना ही इशारा करना पड़ा, हम्म, डोंट, सुंदर कन्या को सिर्फ इतना इशारा करना पड़ा, हम्म, डोंट, और सब के सब जो है पीछे हट गए, सबने अपने अपने पत्थर नीचे फेंक दिए। तो हम कहेंगे भाई सुंदर कन्या की प्रोटेक्टिंग पावर बहुत ज्यादा है। यदि आप एक देखो धर्मेंद्र को और एक देखो जितेंद्र के लड़के को, मान लो ये दोनों हीरोइन को बचा रहे हैं, किसकी प्रोटेक्शन पावर ज्यादा होगी बेटा? किसकी प्रोटेक्शन पावर ज्यादा होगी? सन्नी देओल की ज्यादा होगी कि, अम, जितेंद्र के लड़के का क्या नाम है यार, हाँ, धर्मेंद्र की ज्यादा होगी या फिर क्या कहते हैं तुषार कपूर की ज्यादा होगी? तुमको क्या लगता है? हीरोइन जो है, हीरोइन को बचाना है, कौन कम लगेगा, धर्मेंद्र कब लगेगा कि तुषार कपूर ज्यादा लगेगा? ऑफकोर्स तुषार कपूर ज्यादा लगेगा, दो चार तुषार कपूर खर्च हो जाएँगे तब जाकर के पता लगेगा कि वो हीरोइन को बचा पाए, उसके पहले तो हीरोइन ही उनको बचा रही होगी। क्या कहते हो यार? लेकिन पाजी जो है धर्मेंद्र, वो तो सिर्फ अपनी रेपुटेशन से ही सिर्फ एक डेमो दे देंगे, एक बगल में आदमी खड़ा करके उस पर घूसा मारेंगे, आदमी जमीन में घुस जाएगा और इस डेमो के सहारे ही पब्लिक पीछे हट जाएगी और वो शक्ति कपूर भाग जाएगा, कहेगा अरे यार धर्मेंद्र जी आ गए, अब नहीं हो पाएगा। जरा सा डेमो दिया, उनको मेहनत नहीं करनी पड़ी। तो जो कम लगा उसकी प्रोटेक्टिव पावर ज्यादा होती है, जो कम लगा उसकी प्रोटेक्टिव पावर ज्यादा होती है। और गोल्ड नंबर क्या है? The number of milligram of a protective colloid required. तो यदि किसी का गोल्ड नंबर ज्यादा है मतलब उसकी प्रोटेक्टिंग पावर, यदि किसी का गोल्ड नंबर ज्यादा है मतलब उसकी प्रोटेक्टिंग पावर, जल्दी से बताओ बेटा। यदि किसी का गोल्ड नंबर ज्यादा, वेरी गुड स्नेहा, उसकी प्रोटेक्टिंग पावर कम होगी, उसकी प्रोटेक्टिंग पावर कम होगी यदि किसी का गोल्ड नंबर ज्यादा है तो। आ गया ना सबको समझ में? यदि गोल्ड नंबर ज्यादा तो प्रोटेक्टिंग पावर कम। ओके वेरी नाइस। तो क्या होता है गोल्ड नंबर, सबको समझ में आया? Amount of hydrophilic colloid required in milligram to protect 10 ml of standard gold sol, 10 ml को 1 ml से बचाना है जो कि 10% कॉन्सेंट्रेटेड है NaCl। करेक्ट बेटा। अब गोल्ड नंबर निकालने का तरीका मैं आपको बताऊँ। पहले बोले more the gold number lesser the protecting power, more the gold number lesser the protecting power, lesser the protecting power. जैसे बात करें तो जेलेटिन का गोल्ड नंबर होता है point zero zero five, point zero zero five to point zero one, ये गोल्ड नंबर है किसका? जेलेटिन का। जबकि पोटैटो स्टार्च का गोल्ड नंबर है 25। किसकी प्रोटेक्टिंग पावर ज्यादा होगी, जेलेटिन की के स्टार्च की? किसकी प्रोटेक्टिंग पावर ज्यादा होगी, जेलेटिन की के स्टार्च की? अरे जल्दी जल्दी बोल दो यार। ऑफकोर्स जेलेटिन की ज्यादा है क्योंकि इसका गोल्ड नंबर कम है। आओ इस पे एक आध सवाल भी कर लें सॉल्व, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो बेटा फटाफट नोट कर लो इसको, स्क्रीनशॉट ले लिया सबने? आई होप सो सब बच्चों ने स्क्रीनशॉट ले लिया है इसका।
ठीक, यस सर, डन। चलो बेटा, इसके बाद की कहानी मैं आपको बताता हूं, सुनना बात को ध्यान से। आ, गोल्ड नंबर यदि बात करें अपन तो गोल्ड नंबर के लिए एक फॉर्मूला है जिससे आसानी सवाल सॉल्व हो जाते हैं। गोल्ड नंबर बराबर हमको लिखना है बराबर mass of lyophilic sol, mass of lyophilic sol in milligram upon volume of, upon volume of lyophobic sol in ml into 10 into 10। Standard formula भाई, ये फॉर्मूला लगा देना है, अपने जीवन को सरल कर लेना है। बहुत ही काम का फॉर्मूला है, हर सवाल इस फॉर्मूले से सॉल्व हो जाएगा। समझ गया बेटा सब लोग बात को? समझ गए? चलो भाई एक बात करते हैं। On adding 1 M L of, ठीक है ना, चलो ऐसा करते हैं, on adding 1 M L solution of 10% NaCl to 10 ml of gold sol in presence of इतना स्टार्च। ओके ठीक है, सवाल को थोड़ा चेंज कर देते हैं। ऐसा करते हैं, 10 ml solution of 10% NaCl is added to 10 ml of 200 ml of, इसको 1 ml ही रखते हैं, 200 ml of gold sol, 200 ml of gold sol Point zero two five gram of a lyophilic sol was added to just prevent coagulation. Find value of gold number. क्या दुनिया निकाल सकती है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी है क्या? One percent solution, ten percent NaCl was added to hundred ml of gold sol. कितने को मिलाया गया? ये है फोबिक पार्ट। कितना मिलाया गया? इतना मिलाया गया। काय में मिलाया गया? ग्राम में। तो mass of hydrophilic sol added तो कितना है? Point zero two five into thousand, क्योंकि अपन को मिलीग्राम में लेना है इसको। आया बेटा? अपॉन कितने एमएल में मिलाया गया है? तो ये तो एमएल में ही है, हाइड्रोफोबिक सौ एमएल है, अपॉन सौ इंटू टेन, ये दस बार कट गया और ये कट गया, तो ये कितना आ गया बेटा? सौ से सौ कट गया, सौ बचा, सौ यहाँ मल्टीप्लाई हो गया तो कितना आ जाएगा? पॉइंट टू फाइव आ जाएगा क्या? I suppose that point two five if that is not incorrect. ठीक, टू पॉइंट फाइव आ रहा है क्या? अ, हजार से मल्टीप्लाई हुआ है इंटू सौ, ओके हाँ सही है, टू पॉइंट फाइव करेक्ट है बेटा, दो जीरो खिसका दिया अपन ने, सही बात है, टू पॉइंट फाइव आ गया। समझ गए सब लोग बात को? कोई दिक्कत कोई परेशानी? सवाल सबको चमक गया, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना? चलो इसको जल्दी से आप देख लो, उसके बाद मैं आपको एक दो सवाल और करा देता हूँ इस पे। हाँ भाई क्लियर है बेटा? अब चलो एक दो सवाल मैं आपको और कराता हूँ, आप लोग ध्यान से सुनेंगे। अभी कितना समय बचा है? दस मिनट बचे हैं क्या हमारे पास या पंद्रह है? तीन मिनट बस। ओह कोई बात नहीं। एक सवाल ये वाला देखा आप, बोलता है the graph between x by m versus p, nine minute है, बहुत बढ़िया बेटा। बोलता है कि the graph between x by m versus p is a straight line inclined at 45 degree with intercept बराबर 0.3 और log x by m के बीच में ग्राफ है। आपको याद है बेटा x by m was equal to kp की power 1 by n, therefore log x by m was equal to log k plus 1 by n log p। याद आया सबको? तो ग्राफ प्लॉट किया जाए तो ग्राफ ऐसा प्लॉट होता था, इसमें log x by m इधर आ जाता था और इधर आता था log p। ये हुआ y is equals to mx plus c, ये इंटरसेप्ट पॉजिटिव है तो ग्राफ यूँ जाता था। वन बाई एन कांस्टेंट होता था, p pressure है, x मास ऑफ एड्सॉर्बेट है और ये मास ऑफ एड्सॉर्बेंट है। क्या सबको याद है? अब वो बोलता है inclined at an angle of 45 degree, इसका मतलब वन बाई एन की वैल्यू कितनी हुई बेटा? स्लोप है m, तो वन बाई एन क्या है? स्लोप है, और एंगल कितना है? 45 डिग्री, तो टेन 45 होता है स्लोप, टेन थीटा होता है स्लोप, तो tan 45 one, one is equal to one by n. तो क्या मैं बोल सकता हूं यहाँ पे tan 45 is equals to slope is equals to 1 is equals to 1 by n, तो value of 1 by n, intercept कितना बता रहा है? इंटरसेप्ट क्या है? लॉग के है। इंटरसेप्ट क्या है? लॉग के है। तो क्या मैं लिख सकता हूँ लॉग के बराबर पॉइंट थ्री? अरे बोलो आया कि नहीं आया? लॉग के बराबर पॉइंट थ्री, क्योंकि इंटरसेप्ट लॉग के के बराबर है जिसकी वैल्यू पॉइंट थ्री दी है। क्या ये बात सबको समझ में आई है? अब सुनो, यदि मैं के बराबर लिख दूं एंटी लॉग ऑफ पॉइंट थ्री, तो ये टेन की पावर पॉइंट थ्री हो जाएगा। अब आपको आयनिक इक्विलिब्रियम चैप्टर में इसको सॉल्व करना सिखाया हुआ। पॉइंट थ्री किसकी लॉग वैल्यू होती है? क्या दो की लॉग वैल्यू, लॉग टू की वैल्यू पॉइंट थ्री होती है? तो बस टेन की पावर पॉइंट थ्री बराबर कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा। तो ये कितना आ गया? टू आ गया। अब वो आपसे क्या पूछ रहा है? वो आपसे ये पूछ रहा है कि what will be the rate of adsorption at pressure of point four ATM। जब पॉइंट फोर एटीएम प्रेशर होगा तो रेट ऑफ एड्सॉर्प्शन क्या होगा? अब सोच भाई, दुनिया तो जानती है कि x बाई एम बराबर है के पी की पावर वन बाई एन।
और x बाई एम क्या है, कितना एड्सॉर्बेट बैठा, कितने एड्सॉर्बेंट पर, तो ये एक तरीके से रेट निकल आएगा आपका। तो क्या मैं बोल सकता हूँ के की वैल्यू है दो, क्या यहाँ से के की वैल्यू दो आई थी, और पी दिया है पॉइंट फोर सवाल में, उसने बोला है पॉइंट फोर एटीएम पर क्या होगा रेट ऑफ एड्सॉर्प्शन, और वन बाई एन की वैल्यू वन है, तो क्या ये पॉइंट एट हो जाएगा? क्या सबको सवाल समझ में आ गया? एक बार बोल दूं सवाल क्या है? सवाल था the graph between log x by m versus log p is straight line inclined at an angle of 45 degree with intercept equal to 0.3. What will be the rate of adsorption at pressure 0.4 atm? 0.4 atm पर, हाँ मॉड्यूल सही है, रेट ऑफ एड्सॉर्प्शन क्या होगा? क्या सब बच्चों को बात क्लियर है बेटा? बन जाएगा सबसे ये सवाल, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है बेटा? मॉड्यूल का पेज नंबर है एक सौ चौसठ, one sixty four page number पे फिफ्थ नंबर का सवाल ये दिया हुआ है। हो गया क्या? जल्दी बोलो भाई, बन जाएगा? कोई दिक्कत तो नहीं आएगी? फंस तो नहीं जाओगे इस सवाल में? ठीक है, गोल नंबर का सवाल निकाल लोगे? निकाल लोगे ना? वेरी गुड। एक सवाल और करा देता हूँ, दो तीन मिनट हमारे पास बाकी है कि नहीं? बाकी के टाइम हो गया, जल्दी से कंफर्म करो यार, टाइम हो चुका है कि हमारे पास समय बाकी है? अभी है दो तीन मिनट बाकी। ठीक है, बहुत बढ़िया। इस सवाल को नोट कर लो, एक सवाल और करा देता हूँ जल्दी से। कर लिया नोट सबने? चलो भाई, हालांकि ये सब बातें मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। वो कह रहा है on mixing AgNO3 solution into KI solution, on adding K AgNO3 in KI solution, ये KI है और इसमें ऐड किया गया है AgNO3, करेक्ट है। बोलता है negatively charged colloidal solution is obtained, negatively charged colloidal solution is obtained, कब ऑब्टेन होगा? Is obtained a 100 ml of 0.1 M AgNO3 plus 100 ml of 0.1 M KI। जल्दी बोलो इसमें होगा कि नहीं होगा? भाई नेगेटिवली चार्ज कोलाइडल प्राप्त करने के लिए इसका एक्सेस होना जरूरी है। जब इनकी रिएक्शन होगी तो क्या AgNO3 रिएक्ट करेगा KI के साथ और कोलाइड बनेगा AgI का।
बनेगा कि नहीं बनेगा? ये कोलाइड बनेगा, इसमें कॉमन आयन एड्सॉर्ब होगा। अब कॉमन आयन क्या हो सकता है? Ag plus हो सकता है या आयोडाइड हो सकता है। और हमको चाहिए Ag plus यदि एड्सॉर्ब हुआ इसके ऊपर तो पॉजिटिव चार्ज सॉल्व बनेगा, और यदि आयोडाइड एब्जॉर्ब हुआ, क्योंकि कॉमन आयन एड्सॉर्ब होता है, तो या तो Ag plus एड्सॉर्ब करवाए या आयोडाइड कराओ, लेकिन यदि Ag plus एड्सॉर्ब करवाए तो पॉजिटिव चार्ज सॉल्व बन जाएगा। आया कि नहीं आया? और यदि आयोडाइड एब्जॉर्ब करवाओगे तो क्या होगा? नेगेटिव चार्ज सॉल्व बनेगा। तो एक्सेस में क्या होना चाहिए? आयोडाइड। आयोडाइड मतलब के आई। अब सोच इसके मोल कितने हैं, इसके मिली मोल कितने हैं? दस, और इसके कितने हैं? दस, तो कुछ भी एक्सेस में नहीं है। Hundred M L of point one M A G N O three plus fifty M L of point one M K I. बताओ कौन सा वाला बनेगा, पॉजिटिव के नेगेटिव? यार आंसर आना चाहिए। अब पॉजिटिव बनेगा क्योंकि एक्सेस में AgNO3 है, तो Ag plus excess में आएगा तो पॉजिटिव बनेगा, मतलब ये नहीं हो सकता। तीसरा दो सौ M L of point one M A G N plus दो सौ M L of point one M K I, क्या बनेगा? पॉजिटिव के नेगेटिव? क्या बनेगा? पॉजिटिव के नेगेटिव? ना पॉजिटिव ना नेगेटिव, कुछ नहीं बनेगा। आखिरी चौथा वाला बाय डिफॉल्ट यही आंसर होना चाहिए, that is hundred M L of point one M A G N O three plus सौ M L of point one five M K I. अब हो गया ये एक्सेस में पंद्रह मिली मोल हो गए इसके, और इसके कितने दस मिली मोल है, ये एक्सेस में हो गया, हो गया आंसर। क्या सबको बात क्लियर है बेटा? क्लियर है बेटा? अब आप मॉड्यूल को सॉल्व करो, जो जो डाउट्स आएंगे हम डाउट्स को लेंगे। चैप्टर हमारी तरफ से पूरा खत्म हो चुका है, मॉड्यूल भी करा दिया, एनसीईआरटी भी करा दिया। वैसे एनसीईआरटी इसमें काफी अच्छी थी, एक्सटेंसिव थी, इससे ज्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। टोटल शायद चार लेक्चर हुए हैं इसके और इसमें मामला खत्म हो गया है। सभी लोग इस पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से देख लें, ठीक है बेटा। रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी, आप चिंता ना करें। बाय बाय, टाटा, सी यू। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और प्रिकॉशंस लेते रहें। बाय बच्चों।